नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Daily Rojgar की एक नई वीडियो पर, जहां पर आपको फिर से Ladli Behna Yojana की 18वीं किस्त से जुड़ी अपडेट मिलने वाली है। अगर आप भी उपहार को लेकर तलाश कर रहे हैं, साथ ही आपको 18वीं किस्त का भी बड़ी ही बेसब्री से इंतज़ार है, तो आपके लिए आज आएगा उपहार रुपये तीन हज़ार, क्योंकि छठ पूजा को लेकर काफ़ी बड़ा अपडेट आ चुका है, जिसकी जानकारी आप सभी लाडली बहना और मध्य प्रदेश के समस्त लाभार्थियों को मिलने वाली है। तो यहाँ पर जुड़े रहकर आपको इस प्रकार की पूरी जानकारी मिलेगी, तो कृपया कर सभी यहाँ पर अंत तक जुड़े रहें। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Ladli Behna Yojana 18वीं किस्त का पैसा कब मिलेगा। हम आपको बता दें कि किस्त को लेकर यहाँ पर काफ़ी बड़ा अपडेट सामने आ रहा है, जिसकी जानकारी आपको यहाँ पर अंत तक जुड़े रहकर मिलने वाली है। जैसा कि आपको पता है कि लाडली बहनों को इंतज़ार था कि धनतेरस पर किस्त का पैसा मुख्यमंत्री जी द्वारा दिया जाएगा, लेकिन धनतेरस पर भी पैसा नहीं दिया गया। उसके बाद दीपावली के अवसर पर उपहार के मिलने की संभावना थी, लेकिन महिलाओं को फिर भी पैसा नहीं मिला। अब इंतज़ार रहता है बहनों को भाई दूज का, जब उनके भाई उनको पैसा ट्रांसफ़र करते हैं, लेकिन अब तक बहनों को 18वीं किस्त का पैसा नहीं मिला। सभी बड़े त्यौहार निकल चुके हैं, लेकिन अब तक किस्त का पैसा बहनों के खाते में नहीं आया है। लगातार खबरों में बताया जा रहा था कि तीन हज़ार रुपये की किस्त उपहार के रूप में दी जाने वाली है, लेकिन बहनों को तो बारह सौ पचास भी नहीं मिली। तो कब मिलेंगे यह पैसे, हम आपको यहाँ पर पूरी जानकारी दे रहे हैं। आपको बता दें कि अभी भी बहनों का बड़ी ही बेसब्री से किस्त को लेकर इंतज़ार किया जा रहा है, लेकिन इसके लिए अब तक कोई भी आधिकारिक अपडेट सामने नहीं आया है। लेकिन हाल ही में जारी डेटाबेस और सूचनाओं को एकत्रित करते हुए हमने आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी तलाश की है। जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि किस्त का पैसा छठ पूजा यानी 5 नवंबर 2024 को जारी किया जा सकता है। मतलब बहनों के लिए किस्त का पैसा 5 नवंबर 2024 को मिलने की पूरी उम्मीद बताई जा रही है। इसके बाद यदि बात की जाए कि 5 नवंबर को किस्त का पैसा नहीं मिलता, तो आपके लिए यह निश्चित है कि 10 नवंबर 2024 तक पैसा निर्धारित कर दिया जाएगा और आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। मतलब 10 तारीख तो कन्फर्म है कि आपके लिए बारह सौ पचास रुपये की 18वीं किस्त भेज दी जाएगी। तो आपके लिए जिनको भी पैसों का इंतज़ार है, यहाँ पर अपडेट दी गई, लेकिन मुख्यमंत्री जी द्वारा अब तक किस्त को लेकर कोई भी आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। तो कब आएगा 18वीं किस्त का पैसा और कितना आएगा, आपको यहाँ पर जानकारी मिल चुकी है। यदि आप भी ऐसी ही जानकारी तलाश करते हुए परेशान हैं तो कमेंट्स करते हुए हमसे अतिरिक्त जानकारी प्राप्त कर सकती हैं। साथ ही चैनल से जुड़ जाएं ताकि आपको ऐसी ही अपडेट मिलती रहेंगी। धन्यवाद।